नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका नेहा एडुकेटर चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Vmou kota में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। फ्रेश एडमिशन आप ले सकते हैं, चाहे आप प्रमोटिव फॉर्म आप भर सकते हैं फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर या फिर अगर पीजी में अगर आप प्रीवियस ईयर में हैं तो फाइनल के लिए फॉर्म भर दीजिएगा। यहाँ पर जनवरी सत्र का है, जिसकी परीक्षाएँ जो हम बात करें सैद्धांतिक परीक्षाएँ जो होती है वो दिसंबर माह में होती है। और यहाँ पर जो आपके कोर्सेज़ के डिटेल हैं वो आप ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पर prospectus डाउनलोड कर सकते हैं, दो हज़ार बीस इक्कीस का लिंक दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करूँ, अगर आप Vmou kota के कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि जो Vmou kota के लिए जो स्टूडेंट्स का टेलीग्राम चैनल था या फिर ग्रुप था वो 2000 के कैंडिडेट्स उसमें जुड़ चुके हैं, 2000 का परिवार हो चुका है, तो बिल्कुल आप उससे जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको सबसे पहले इस चीज़ की अपडेट मिल जाती है। क्योंकि अगर आप Vmou के स्टूडेंट हैं तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसी अपडेट होती है जिनको आप मिस कर देते हैं। क्योंकि Vmou kota का स्टूडेंट होने का मतलब है कि आपको खुद एफर्ट लगा के भी उन जानकारियों को जुटा पाना है। तो बिल्कुल यहाँ पर इस ग्रुप के माध्यम से यही चीज़ की जाती है कि समय पर हर एक कैंडिडेट को सही जानकारी समय पर मिले और वो अपनी कोई भी जैसे असाइनमेंट कब जमा करवाने हैं, लास्ट डेट क्या है और ऑनलाइन एप्लीकेशन जो भी जिस तरह के भी जो हेल्प रहती है, तो आप बिल्कुल अगर आप हेल्प करने के लिए अगर जुड़ना चाहते हैं उस ग्रुप से तो भी आप जुड़ सकते हैं, हेल्प लेने के लिए जुड़ना चाहते हैं तो भी आप जुड़ सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के नीचे और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जुड़ जाइएगा Vmou kota के स्टूडेंट ग्रुप से, जहाँ पर आपको हर तरह की हेल्प और सबसे पहले Vmou kota से जुड़ी अपडेट्स मिलती रहती है। अब हम बात कर लेते हैं, ये आपका जनवरी सत्र का आ चुका है, जहाँ पर हम बात करें जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और आप ये यहाँ से आवेदन कर दीजिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का यहाँ पर जो पोर्टल है, यहाँ पर ये अपडेट हो चुका है, जहाँ से आप APPLY NOW पर क्लिक करके अपना फॉर्म फिल कर दीजिएगा। ज़्यादातर हो चुक हाँ हो सके तो अपना फॉर्म जो है ई मित्र पर ही भरवाएं तो ठीक रहेगा। और यहाँ पर हम बात करें कि एक सबसे पहली ज़्यादातर क्वेरी ये रहती है कि ऑनलाइन फॉर्म भरवाने के बाद आपको जो है अपना ये जो आवेदन पत्र जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, हार्ड कॉपी है, वो जमा करवानी होती है नहीं होती, तो बिल्कुल उसको कहीं आपको जमा कर नहीं करवाना होता है। जमा आपको करवाने होते हैं केवल जो प्रैक्टिकल की फ़ाइल होती है, साथ में आपके असाइनमेंट होते हैं। और असाइनमेंट में भी काफ़ी लोगों को ये क्वेरी रहती है कि असाइनमेंट किस तरीके से कौन से टॉपिक पे बनाना होता है, तो कोई टॉपिक नहीं होता है उसमें। असाइनमेंट जो है आपके स्टूडेंट वन व्यू में जो Vmou के द्वारा ही आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं क्वेश्चन, उनके आपको आंसर करने होते हैं, वही आपका असाइनमेंट होता है। और असाइनमेंट बनाने को लेकर के भी आपको हर तरह की हेल्प की जाती है, डेमो असाइनमेंट्स भी आपको बताए जाते हैं, तो बिल्कुल आप जुड़ सकते हैं और हेल्प भी कर सकते हैं, हेल्प ले भी सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करें तो ये आपका शुरू हो चुका है। यहाँ पर अगर आप किसी भी कोर्स के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो आपका जो prospectus है जो Vmou ने जारी किया था वो आप ज़रूर उसमें चेक कर लीजिएगा। हर एक कोर्स की वहाँ पर डिटेल में जानकारी दी गई है। इसके अलावा हम बात करें कि जिन लोगों ने जनवरी 2020 सत्र में एडमिशन लिया था उनके एग्जामिनेशन कब होंगे, तो आप देख रहे हैं कि अभी जो प्रोसेस चल रही है 2019 जुलाई में जिन लोगों ने एडमिशन लिया था उनके ही रिजल्ट्स अभी आ रहे हैं। काफ़ी के अभी प्रैक्टिकल की फ़ाइल जमा हो रही है, तो काफ़ी सारी चीज़ें चल रही है, चाहे आपके डी एल I के कैंप हो रहे हैं, बी एल I के कैंप हो रहे हैं। तो अगर आप जुड़े हुए हैं और इन सभी कोर्सेज़ को कर रहे हैं, अगर आपको अपडेट नहीं है तो बिल्कुल आप अपडेट ले लीजिएगा वहाँ से। और यहाँ पर हम बात करें जो आपके जो कोर्सेज़ हैं और आपने किसी भी कोर्स में पार्ट किया है, इसमें एडमिशन लिया है जनवरी 2020 के सत्र में, तो उसकी परीक्षाएँ कब होनी है, तो अभी तक कोई अपडेट नहीं आई है। लेकिन आ, बात करें कि आगे वाल आने वाले जो माह है फरवरी में इसकी जो परीक्षाएँ हैं जनवरी सत्र 2020 जिन्होंने जो लिया था एडमिशन जनवरी में, उनकी एग्जामिनेशन होगी। साथ में प्रैक्टिकल्स की हम बात करें तो पहले आपकी ये लिखित परीक्षाएँ होंगी, उसके बाद अपडेट आपको मिलती रहेगी, तो बिल्कुल बने रहिए चैनल के साथ। और इसके अलावा यहाँ पर जो प्रैक्टिकल से लेकर के है, जिन्होंने पिछली बार काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को प्रमोट किया है फर्स्ट ईयर को, सेकंड ईयर को, तो उसको लेकर के भी कोई क्वेरी है क्या हमें फ़ाइल जमा करवानी है नहीं करवानी है, तो काफ़ी सारे के पहले से ही आंसर दिए गए हैं, तो वहाँ से आप जाके चेक कर लीजिएगा। इसके अलावा भी कोई क्वेरी रहती है तो बिल्कुल आप पूछ सकते हैं यहाँ पर कमेंट बॉक्स में भी, साथ में आप ग्रुप से जुड़कर भी पूछ लीजिएगा। और यहाँ पर आप किसी भी कोर्स में अगर आप एडमिशन लेंगे तो यहाँ पर इस बार जो है पंद्रह परसेंट का छूट भी आपको मिलेगी। अगर आप जो ये बुक्स होती है वो अगर आप नहीं मंगवाते हैं, केवल आप पीडीएफ ही डाउनलोड करेंगे तो आपको यहाँ पर पंद्रह परसेंट की छूट भी यहाँ पर मिलने वाली है। साथ में बिल्कुल ये बात ज़रूर ध्यान रखें, अपना फॉर्म जो है ई मित्र से ही भरे, बाकी आप जैसे आपको ठीक लगे, लेकिन जो ठीक रहता है वो ई मित्र से भरना ही रहता है ताकि आपका जो पेमेंट है वो ठीक से हो सके। और यहाँ पर हम बात करें जो कुछ कोर्सेज़ हैं उनके जो आवेदन है या फिर एडमिशन, आप जो फ्रेश एडमिशन होंगे वो केवल जुलाई सत्र में ही होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पीजी यहाँ पर आपने अगर एमएससी करनी है भौतिक विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, इनमें तो इनके केवल सत्र जुलाई में ही हो रहे हैं। इसके अलावा वन वीक सीरीज़ को लेकर के भी अपडेट्स मिलती रहती है आपको। आज़ाद वन वीक सीरीज़ आप ले सकते हैं, जिनकी काफ़ी सारी वन वीक सीरीज़ आ चुकी है लगभग लगभग सभी कोर्सेज़ की, तो वो भी आप ले लीजिएगा अपनी तैयारी के लिए। असाइनमेंट्स में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प उसमें मिलने वाली है। और इसके अलावा भी अगर आपको Vmou kota से जुड़ी कोई क्वेरी रहती है तो बिल्कुल आप अपने ग्रुप में पूछ सकते हैं और जुड़ सकते हैं वहाँ पर। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इसके रिगार्डिंग काफ़ी सारे वीडियोस आपके Vmou kota को लेकर के बनाए गए हैं, जिनको आप देख करके अपनी जो क्वेरीज है उनके आंसर पा सकते हैं। साथ में असाइनमेंट्स के भी कुछ वीडियोस हैं। साथ में अगर आप डिफ़ॉल्टर एग्जामिनेशन की अगर बात करें कि कब क्या होता है, तो उससे पहले हम एक चीज़ देख लेते हैं कि यहाँ पर अगर आप इस सत्र में प्रवेश लेंगे तो आपका क्या कुछ स्केड्यूल आगे होने वाला है। तो ये आपका यहाँ पर दिया गया है, ये आपका prospectus में, ये बिल्कुल आप चेक कर लीजिएगा। अगर इसमें ले रहे हैं एडमिशन तो आपका जो पाठ्य सामग्री प्रेषण की अंतिम तिथि पंद्रह फरवरी यहाँ पर रहेगी। इसके अलावा हम बात करें जो परामर्श शिक्षण कक्षा है पंद्रह अप्रैल से इकतीस अक्टूबर तक रहेगी। प्रायोगिक परीक्षा है सोलह अक्टूबर से बीस दिसंबर तक रहेगी। और यहाँ पर आपके जो असाइनमेंट्स जमा करवाने की जो अंतिम तिथि है वो आपकी पंद्रह नवंबर तक रहती है। इसके अलावा सैद्धांतिक परीक्षाएँ के लिए जो केंद्र परिवर्तन अगर आप करना चाहेंगे तो एक से इकतीस अक्टूबर तक, और यहाँ पर प्रायोगिक परीक्षा का केंद्र अगर आप परिवर्तित करना चाहते हैं तो एक अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर तक आप कर सकते हैं। और यहाँ पर हम बात करें जिसकी परीक्षाएँ यहाँ पर होंगी, सब कुछ डिटेल आपको यहाँ पर दी गई है, कौन कौन से असाइनमेंट कब का जमा करवाने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफ़ॉल्ट फॉर्म कब भरे जाते हैं। अगर आप जैसे जून 2021 की परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो आपको जो है डिफ़ॉल्टर फॉर्म कब भरना है, तो आपको एक अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल के बीच में भरना होता है। अगर आप दिसंबर की परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो आपको फॉर्म भरना होता था आ, होता है एक अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर के बीच में। और यहाँ पर प्रैक्टिकल के लिए भी यहाँ पर समय दिया गया है और दिसंबर की परीक्षाओं के का भी समय दिया गया है। तो ये बात आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। अभी जो आपकी जो फॉर्म चल रहे हैं, जैसे कि आपका फ्रेश एडमिशन का है, फ्रेश एडमिशन के साथ प्रमोटिव फॉर्म जो चल रहे हैं, इसके अलावा लेटरल एंट्री जो चल रही है, तो इसमें यहाँ पर डिफ़ॉल्टर फॉर्म नहीं भरे जा रहे हैं। इसके लिए ये वाला समय होता है, तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। ये वाला इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आपके इस ग्रुप पर डिफ़ॉल्ट फॉर्म को लेकर के ही आती है कि कब भरे जाएंगे। और डिफ़ॉल्ट फॉर्म किसी को ये नहीं पता है कि क्या होते हैं। जैसे आपका किसी पेपर क्लियर नहीं हुआ है या फिर आपकी बैक लग गई है, तो उसको क्लियर करने के लिए जो आपको फिर से फॉर्म भरना होगा, तो वो वाला फॉर्म, उस फॉर्म को हम ये डिफ़ॉल्टर फॉर्म कहते हैं। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें। या फिर आपने वो एग्ज़ाम अटैम्प्ट नहीं की थी, दी नहीं थी, इस तरीके से भाई आपका वो क्लियर नहीं हो पाया, तो आपको उसके लिए डिफ़ॉल्ट फॉर्म भरना होता है। तो इसकी अपडेट आपको हर समय मिलती रहती है, चैनल के माध्यम से भी आगे भी मिलती रहेगी। बट आप ये अभी ज़रूर ध्यान रखें। ये सभी कुछ जानकारी आपके जो दो हज़ार बीस इक्कीस का जो prospectus Vmou ने जारी किया था उसी में दी गई है। और अगर आप यहाँ पर M C A M B में प्रवेश लेना चाहते हैं तो यहाँ पर इसके लिए आवेदन की अंतिम तिथि सत्रह फरवरी 2021 तक है और इसकी जो प्रवेश परीक्षा है वो आपकी इक्कीस तारीख को होगी, तो ये आप ज़रूर ध्यान रखिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। जितनी भी अपडेट्स थी वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल चुकी है। फिर भी कोई क्वेरी रही तो बिल्कुल पूछ लीजिएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. आज के इस वीडियो में इतना ही और बिल्कुल आप जुड़ जाइए अपने Vmou के ग्रुप से, जहाँ से हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। So thank you.